आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
तो जो हमारे पास क्वेश्चन है, what is Hysteresis loop, explain with the help of terms related to it. और ये एक Hysteresis loop बना हुआ है, इसे हमें एक्सप्लेन करना है ये होता क्या है, इससे जो टर्म्स रिलेटेड हैं उनके हेल्प से। तो सबसे पहले हम एक मैग्नेटिक मटेरियल कंसिडर कर लेते हैं और उसको एक वेरिएबल मैग्नेटिक फील्ड में रखते हैं। उस वेरिएबल मैग्नेटिक फील्ड एच है और उस मैग्नेटिक मटेरियल की इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटाइजेशन आई होगी। तो जैसे जैसे जो हमारा अप्लाइड मैग्नेटिक फील्ड है एच, उसको हम ओ से ए तक वेरी करेंगे तो उस मैग्नेटिक मटेरियल की जो इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटाइजेशन होगी वो भी ओ से ए तक वेरी करेगी। पर जैसे ही हम अप्लाइड फील्ड को ए से ओ डिक्रीज करेंगे, पर जैसे ही हम अप्लाइड फील्ड को ए से ओ की तरफ डिक्रीज करेंगे तो मैग्नेटिक इंटेंसिटी जो है वो पाथ ए ओ को फॉलो नहीं करेगी, वो ए बी पाथ को फॉलो करके और ये पूरी तरीके से जीरो नहीं होगी, ये बी पर आके रुक जाएगी, राइट। और फील्ड को जैसे जैसे ग्रेजुअली बैक किया जाएगा, as the field is gradually varied back from O to K, जैसे जैसे फील्ड को ओ से के तक लाया जाएगा तो आई जो है वो बी डी के पाथ को फॉलो करेगी। यानी कि इनिशियली जब ए से ओ लाया गया तो इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटाइजेशन ने ए बी पाथ को फॉलो किया, और जब फर्दर बी ओ से के तक लेकर जाया गया तब इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटाइजेशन ने बी डी पाथ को फॉलो किया। तो इससे हम देखते हैं कि आई जो है वो हमेशा लैग कर रहा है एच, एच से, यानी कि एच आगे है, आई जो है वो पीछे रह जा रहा है। और ये हमें जो ग्राफ मिलता है वो Hysteresis टाइप का मिलता है। ये A B C D E F A जो ग्राफ है ये एक Hysteresis टाइप का ग्राफ होता है। वैल्यू, वो वैल्यू इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटाइजेशन की जब हमारा जो अप्लाइड मैग्नेटिक फील्ड है वो जब जीरो हो जा रहा है तो वो उस वैल्यू, उस value of intensity of magnetization को हम क्या कहते हैं, हम उसको रिटेंटिविटी कहते हैं, हम उसको रिटेंटिविटी कहते हैं। और, और इस फिनोमिनन को जो लैगिंग होता है आई का या बी का, आई को लिखो या इसको आई को बी भी कहते हैं। ये जो फिनोमिनन होता है आई या बी का लैग करने का एच के पीछे, जब एक मैग्नेटिक मटेरियल को साइकिल ऑफ मैग्नेटाइजेशन से सब्जेक्ट किया जाता है, इसको Hysteresis loop कहते हैं। और ये जो लूप बनता है, ये जो पाथ होता है इसका, इसको Hysteresis loop कहते हैं। अंडरस्टैंड?
और जब हमें जो बचा हुआ इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटाइजेशन है, ये जो बचा हुआ रिटेंटिविटी होता है, हमें इसको जीरो करने के लिए हमें अप्लाइड मैग्नेटिक फील्ड को पीछे अप्लाई करना पड़ता है निगेटिव डायरेक्शन में। तो ये जो निगेटिव में अप्लाइड, अ, मैग्नेटिक फील्ड में हम अप्लाई करते हैं ताकि हमारा जो रिटेंटिविटी है वो जीरो हो जाए, इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटाइजेशन जीरो हो जाए, इसको क्या कहते हैं? इसको कोएर्सिविटी कहते हैं। अंडरस्टैंड? पूरा Hysteresis loop समझ में आ गया? Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।